इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जेईई मैथमेटिक्स से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए।
Hello and welcome once again students. आज अभी इस क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं Commutative Binary Operation के बारे में, क्रम विनिमेयक द्विचर संक्रियाएँ। पिछली क्लास में हम आपको बता चुके हैं कि binary operation क्या होती है। चलिए, तो क्रम विनिमेयक binary operation क्या है? क्रम विनिमेयक या कम्यूटेटिव वर्ड जो है, देखो इसका मीनिंग है बहुत ही सिंपल सा। तो इसको ऐसे समझिए, डेफिनेशन समझिए पहले कि मान लेते हैं कि ये जो ऑपरेशन है asterisk is a binary operation, is a binary operation on set A, ठीक है। सेट ए पे एक binary operation है हमारे पास, स्टार या स्ट्रिक। अब ये इस तरह से है, such that, right, such that for all A and B belongs to set A. Set A के कोई भी दो एलिमेंट अगर आप लेते हैं तो इस ऑपरेशन में क्या खासियत है कि ए एस्ट्रिक बी बराबर आता है बी एस्ट्रिक ए के, यानी कि इस ऑपरेशन में अगर इन दोनों एलिमेंट के ऑर्डर को हम इंटरचेंज कर ले लेकिन उससे रिजल्ट चेंज ना हो, रिजल्ट फिर भी सेम आए, तो ऐसी ऑपरेशन को हम बोलते हैं commutative binary operation. Then asterisk known as known as commutative operation, binary operation, right. अभी आप डेफिनेशन नोट कर ले, बात समझ में आ गई, बहुत आसान है। कम्यूटेटिव क्रम विनिमेयक, जिसमें और एलिमेंट्स का ऑर्डर चेंज करने पर भी रिजल्ट चेंज ना हो। कुछ एग्जांपल दीजिए देखो जल्दी से आप कम्यूटेटिव के, तो आप पाएँगे कि addition, right, multiplication, right, union और इंटरसेक्शन आर कम्यूटेटिव। सही है। ये जो ऑपरेशंस हैं, जोड़ना, गुणा करना, यूनियन लेना, इंटरसेक्शन लेना, ये सब क्या है, कम्यूटेटिव। आप टू प्लस थ्री करो चाहे थ्री प्लस टू करो, you got the same result, है ना। लेकिन सब्ट्रैक्ट करना, डिवाइड करना, राइट, आर नॉट कम्यूटेटिव। ये कम्यूटेटिव नहीं है। आप टू को थ्री से डिवाइड करो और थ्री को टू से डिवाइड करो तो अलग अलग रिजल्ट आएँगे, है ना। लेकिन थ्री को टू से मल्टीप्लाई करो या टू को थ्री से मल्टीप्लाई करो, सेम रिजल्ट आएँगे। तो आई होप आपको ये बात समझ में आ गई होगी किस टाइप के ऑपरेशन को हम कम्यूटेटिव बोलते हैं। चलिए कुछ एग्जांपल देखते हैं हम इसके। On set Q binary operation, binary operation asterisk is commutative और नॉट, आपको बताना कम्यूटेटिव है या नहीं है। Where A star B means A plus B minus A B, ये ऑपरेशन है। तो बताओ ये कम्यूटेटिव है या नहीं है। तो देखो आपको करना क्या है, बोर्ड की कॉपी में आपको लिखना कैसे है उस पर आते सीधे सीधे कि for all A and B belongs to set Q, rational number ले अगर हम कोई भी दो तो ए स्टार बी क्या होगा, that is A plus B minus A B, सही है। अब आप क्या करो, बी स्टार ए लिखो। बी स्टार ए कैसे लिखोगे, बस कुछ नहीं करना, इस डेफिनेशन में बी की जगह ए और ए की जगह बी लिख देना है। तो आपको क्या मिलेगा, देखो B plus A minus B A. तो क्या ये दोनों बराबर होते हैं? बिल्कुल, definitely it is equal to A star B. तो इसका मतलब क्या हो गया, सो इट इज कम्यूटेटिव। तो आपको I hope समझ में आ गई होगी बात। कम्यूटेटिव के लिए आपको क्या चेक करना, आपको जैसे ए स्टार बी गिवन है, वो डेफिनेशन गिवन है, आप बी स्टार ए लिखो और फिर देखो कि क्या दोनों चीजें बराबर है, अगर है तो वो ऑपरेशन कम्यूटेटिव है, अदरवाइज नहीं है। ओके, अब इस एग्जाम्पल में देखिए सेट एन यानी नेचुरल नंबर के सेट पे ऑपरेशन डिफाइन है, A star B means A plus B plus A square B. क्या ये डेफिनेशन के अकॉर्डिंग जो ऑपरेशन है ये कम्यूटेटिव होगी, ये आपको चेक करना। तो जल्दी से आंसर दीजिए क्या होगा। So the right answer is this operation is not commutative. ये कम्यूटेटिव नहीं है। देखो क्यों नहीं है, देखो कि यहां देखो here, here A star B is equal to A plus B plus A square B and B star A. अब देखो बी स्टार ए कैसे लिखना है, इस डेफिनेशन में ए की जगह बी, बी की जगह ए लिखो, यानी कि B plus A plus B square A. और अब देखो क्या ये दोनों बराबर हैं, है ना, तो definitely it is not equal to B A plus B plus A square B, है ना। So this is not equal to A star B. ये स्टार बी का डेफिनेशन है और ये दोनों बराबर नहीं है ना, यहाँ बी स्क्वायर ए या ए स्क्वायर बी है, राइट। तो इसका मतलब ये ऑपरेशन कम्यूटेटिव नहीं है। ओके, देखिए अब एक और एग्जांपल लेता हूं मैं, इस बार फिर से पी ए क्या है, power set of a non empty set A. Set A के जितने भी सबसेट है वो ए में आ रहे हैं, पी ए में आ रहे हैं सॉरी। तो पी ए में एक ऑपरेशन हमने डिफाइन किया ऐसे कि पी स्टार क्यू, ये पी और क्यू क्या है, दोनों ए के सबसेट है, राइट। तो बराबर आना चाहिए पी इंटरसेक्शन क्यू बार। क्या ये ऑपरेशन कम्यूटेटिव है? तो आइए देखते हैं। देखिए सॉल्यूशन, पहली बात तो बताओ पी स्टार क्यू बार क्या होगा।
sorry P intersection Q bar क्या हुआ, P स्टार Q का मतलब हो गया भाई P इंटरसेक्शन Q बार। तो देखिए बहुत ही इजीली अगर मैं वेन डायग्राम की फॉर्म में आपको समझाऊं तो ये इस तरह से बात हो गई कि ये सेट ए हो गया, इसका कोई एक सबसेट है ये P है ना, और एक ये सबसेट है Q, right. P intersection Q bar, इसका मीनिंग क्या है, P मतलब P के अंदर और Q बार मतलब Q के बाहर, ऐसे एलिमेंट जो Q में नहीं है और लेकिन P में है। तो अगर उसको वेन डायग्राम में हम रिप्रेजेंट करें तो ये है देखो P यूनियन Q बार, ये वाला सेट होगा, राइट। जबकि अगर आप Q in asterisk P calculate करें तो अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन वो हो जाएगा Q इंटरसेक्शन P बार, और इसका डायग्राम कैसा होगा Q इंटरसेक्शन P बार का, ये इस तरह से होगा कि भाई ये सेट P है मान लो, ये सेट Q है, तो Q के अंदर होने चाहिए एलिमेंट और P के बाहर होने चाहिए, मतलब जो P में ना हो लेकिन Q में हो, तो वो कौन से हैं, वो ये वाले हैं। तो आप देख सकते हो ये दोनों सेट अलग अलग आ रहे हैं, right. So P star Q is not equal to Q asterisk P, तो ये जो है ये कम्यूटेटिव नहीं है। तो ये कुछ एग्जाम्पल थे binary operation के जो कम्यूटेटिव है या नहीं है। तो चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां हम बात करेंगे associativity of a binary operation के बारे में। Till then good bye.